32 एंट्टीटinger 325 मनोबिब्ती अभी ती यह हमारे मूंनवासी बहुजन के लिए बहुछ ज़रूरी है एटीटीचीट्ज़ वोता है उसरीर से लड़के नहीं हरा जा सकता है इनको soft skills से हराना चाहिए तब वो लोग जो है बहुत धरम के अंदर गए और हमारे जो राजे महराजे थे अपनी बहिन बेटियों से उनकी साधी कर दी और साधी करने के बाद क्या हुआ कि हमारे वो प्रसासन में आ गए हमारे राजे महराजाओं ने उनको प्रसासन में जगा दे दिया और प्रसासन में आने की वज़ा से उन्होंने इस तरह से सिच्छा व्योस्ता को चलाया कि हमारे मुल निवासी बहुजण जो है सिच्छा से बंचित हो गए और सिच्छा से बंचित होने के कारण जो है बहुद धरम में जो अस्तांकिक मार्ग है उसकी जो पहली सीड़ी है सम्मादित्ती यही पॉजिटिव एटिटिटूड या सम्म्यक दृष्टी उसको नहीं समझ सके और यही कार इन लोगों ने किया कि इन सैतानों ने क्या काम कि हमारे मुल निवासी बहुजन की जो सोच थी उसको निगेटिव कर दिया सोच को नकारात्मा कर दिया और बस वहीं से हम लोग पहली कि अस्तांकिक मार की पहली सीड़ी पर ही हम लोग अस्पल हो गये या उससे गिर पड़े तो आगे साथ सीड़ियां चढ़ने की जरूरत नहीं पड़ी तो attitude is a predisposition to respond in a positive or negative way attitude is a predisposition to respond in a positive or negative way to someone or something in one's environment in one's environment मतब कि किसी ब्यक्ति की सोच उसकी वह सारीरिक अथवा मानसिक अवस्था है किसी ब्यक्ति की सोच उसकी वह सारीरिक अथवा मानसिक अवस्था है जिसके द्वारा वह अपने वातावरन में किसी ब्यक्ति के विशय में अथवा किसी बस्थू के विशय में सकारात्मक अथवा नकारात्मक धंग से सोचता है किसी व्यक्ति की सोच उसकी वह सारीरिक अथवा मानसी कवस्था है, जिसके द्वारा वह अपने वातावरण में किसी व्यक्ति के विशे में अथवा किसी वस्तु के विशे में सकारात्मक अथवा नकारात्मक धंग से सोचता है, यह है, इसको कहते हैं सोच, इसको दूसरे ध से भी कहा जा सकता है, an attitude is the way, an attitude is the way a person feels about something, a person, a place, a commodity, a situation or an idea, मतब ये जो attitude है, ये जो है किसी आदमी के बारे में, किसी परिस्टी के बारे में, किसी विचार के बारे में, आदमी कैसा सोचता है, अच्छा सोचता है, या खराब सोचता है, तो इसी को attitude कहते हैं, और ये soft skill है, और हम मुल्लिमासी बहुजन को इस पर बहुत ध्यान देना चाहिए, कि हम soft skill हमारे बीच में नहीं है, soft skill नहीं के वाज़े से हम मुल्लिमासी बहुजन अपना संगठन नहीं बना बना पा रहे हैं, नहीं बना पा रहे हैं, आगे हैं साथियों, इट expresses an individual's positive or negative feelings, it expresses an individual's positive or negative feelings about some objects, about some objects, आगे भी देख सकते हैं, दूसरा भी attitude कहने का ढग है, attitude are simply expressions, attitude are simply expressions of how much, of how much we like or dislike, we like or dislike various things, various things, the defining characteristics of attitude, the defining characteristics of attitude is that, is that they express, they express and evolution of some objects, some objects, an attitude may unconsciously hold, दों सोच ही होती है, जिसके बारे में हम जानते भी नहीं है, उजाने में हम अपने अंदर उसको धारन कर लेते हैं, अपने अंदर धारन किर एते हैं, हमको पता भी नहीं चलता है, हमारी सोच कैसे बन गई, मतब कि बहुत सी सोच ऐसी होती है जिसके बारे में हमारी सपस्ट जानकारी नहीं होती है उदारहन के लिए हम घिर्णा ले सकते हैं पूर्वा अग्रह ले सकते हैं यह सब यह जिसे फार एजामपुल प्रिजिडूईस है हेट है पूर्वा अग्रह है घ्रणा है यह ऐसे हैं जो अंजाने में हम ग्रहन करते हैं हमें इसके बारे में जानकारी नहीं होती है तो यह सॉफ्ट स्कील है इस पर हम लोगों को हम मुलिमासी बहुजन को बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रोत है इसको पढ़ने की ज़रोत है आपस में चर्चा करने की ज़रोत है तो एटिटूड की कुछ करेक्टरिस्टिक्स हैं पहली करेक्टरिस्टिक है attitudes affect behavior attitudes affect behavior यहनि जो attitude होता है वो सोच ब्यवहार पर प्रभाव डालती है यहनि जैसी आपकी सोच होगी वैसा ही आपका ब्यवहार होगा जैसा आपकी attitude होगा वैसा ही आपका ब्यवहार होगा दुसरा है सोच attitudes are invisible attitudes are invisible नि सोच address होती है सोच अद्रिसमारे सोच को देखा नहीं आ सकता दिखाई नहीं पड़ती है लेकिन होती है लेकिन होती है और है थार्ड है attitudes are acquired मतलब कि attitude को जो है सोच को इसी दुनिया में गरहंड किया जाता है इसलिए सिच्छा का महात्व है जो बाबा समने का सिच्छित बनो तो इसका मतलब यही है कि जो हजारों साल से हम सिच्छा से बंचित कर दिये गए है इन सैतानों ने जो हमको सिच्छा से बंचित कर दिया है तो उसकी वज़ा से हमारी सोच जो है negative हो गई है तो सिच्छा अगर हमको मिलेगी तो सिच्छा से हमारा क्या होगा? सोच हमारी positive हो सकती है और सोच को इसी दुनिया में grant किया जाता है यनि सिच्छा इसी दुनिया में चलती है तो acquire का मतलब यही होता है इसलिए सिच्छित बनों का बहुत बड़ा महत्व है इसको हमें सोच से एगर जोड करके हम देखे तो साद ज्यादा अच्छा होगा आगे साथी हो attitudes are prepared नहीं सोच जो होते है ब्यापक होती है यनि सोच जो होते बहुत ब्यापक होती है यन्यां कि सोचिए कि अश्टांगिग मार की पहली सीड़ी है यह जो है पहली सीड़ी है और इतनी ब्यापक सोच हो इसका असर होता है बस पहली सीड़ी से ही हम दिरेल कर दिये गए पहली सीड़ी से ही हम मुलिवासी बहुजन दिरेल हो गए हमको इन सैथानों ने हमको दिरेल कर दिया बाकि इनको कुछ करने की जोड़त नहीं है आज हज किलामी से मुक्त नहीं हो सकते हैं